I want talk about the internet outage और ये मैं चाहता हूँ कि अगर आप लोग इसको शेयर करना चाहें तो प्लीज़ कर सकते हैं इस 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 टॉपिक को। हमारे मुल्क में internet का इशू चल रहा है और वो बहुत सीवियर इशू चल रहा है। मैं चंद बातें करना चाहता हूँ, उससे पहले मैं एडवांस में माजरत कर लूँ और मैं ना government के ख़िलाफ़ बात करना चाहता हूँ, कर, मैं नहीं करना चाहता क्योंकि जब आप कैमरे के सामने होते हो आपको पाकिस्तान से बाहर भी लोग देख रहे होते हैं। मैं चंद गुजारिशात करना चाहता हूँ internet outage को लेकर। वो ये हैं कि internet का जाना ये ज़रूरी नहीं है कि यार ये जो किया गया है वो लोगों को हर्ट करने के लिए किया गया है, लोगों को फाइनेंशियल लॉस देने के लिए किया गया है, बच्चों की रोज़ी को बर्बाद करने के लिए किया गया है, जो कि एक्चुअली हो रही है लेकिन ये इंटेंशन नहीं हो सकती। क्या हम ये नहीं कर सकते कि अगर आप कुछ कर रहे हो इस मुल्क में, फायरवॉल इंस्टॉल कर रहे हो, कोई भी अपग्रेड कर रहे हो, कि एक टेक्निकल बंदा government का आए, वो अवाम को फेस करे, वो ये बताए कि ये जो हो रहा है क्यों हो रहा है, ये कब होगा, कब से कब तक ये ख़त्म होगा, आपने अपने clients को क्या बोलना है, आपने अपने जो बाहर बैठे हैं आप पीयर्स उनको क्या बोलना है, आपने अपने आप को मैनेज कैसे करना है। अगर आप लोगों को पता है कि यार internet ब्लॉकेज होनी है और इतनी देर क्यों होनी है, तो why you just inform them, why you don't face it. मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि यार जब ये फायरवॉल लग जाएगी ना तो ये हमारे मुल्क की सलामती के लिए इस्तेमाल होगी। तो मैं माजरत के साथ ये अच्छी बात अज्यूम कर रहा हूँ, पाकिस्तानी हूँ ना तो अच्छी बात अज्यूम कर सकते हैं। वो कहते हैं कि मोमिन का ना गुमान अच्छा होना चाहिए, एक मोमिन का दूसरे मोमिन से गुमान अच्छा होना चाहिए, पहली जो सोच है वो अच्छी होनी चाहिए। चलो मैं अच्छी सोच रख लेता हूँ कि यार जब लगेगी तब जाके ना हमारे मुल्क में वो होगा। चंद सवालात, चंद गुजारिशात जो मैं आप लोगों को भेजना बताना चाहता हूँ। कितने पैसे लगे इस फायरवॉल को लाने में, उसकी सोच से ज़्यादा हमारे मुल्क की economy को हिट पड़ रही है इसकी वजह से। फाइवर ने हमें लिटरली डीलिस्ट कर दिया as a as as a nation, as a country, officially. It's huge. लोगों के चूल्हे जल रहे हैं, घर चल रहे हैं उस इनकम पे, मुल्क में डॉलर आ रहे हैं। ऐसा लगता है कि ये जो सारी डिसीजन मेकिंग हो रही है इसके अंदर कोई भी शख्स ऐसा नहीं है जिसने ज़िंदगी में रोज़ी रोटी के लिए स्ट्रगल किया हो, जिसने ज़िंदगी में freelancing करके क्लाइंट को बिड भेज के गिग लगा के फिर मुसल्ले पे बैठ के दुआ की होगी अल्लाह करे ये प्रोजेक्ट आ जाए वरना मेरे घर का बिल नहीं पे होगा, वरना मेरे घर राशन नहीं आएगा। अगर एक भी ऐसा शख्स इस इन डिसीजन मेकर्स के अंदर बैठा होता ना, तो जितने की फायरवॉल आई है उतने की यूनिवर्सिटियाँ, college, incubation centre, tech hubs बन जाते, मुल्क में दस आप टेक एग्जीबिशन करवाते, आपकी टेक्नोलॉजी ग्रूम कर जाती। आप पड़ गए एक फायरवॉल के पीछे इतना बड़ा बजट लगा के। यार हमारी प्रायोरिटीज़ ही ख़राब हैं और जो हमारे लोग हैं उन्हीं के ख़िलाफ़।
मैं मैं दोबारा अज्यूम करता हूँ कि अच्छा हमने इन्वेस्टमेंट कर ली, मैं इसको इन्वेस्टमेंट कह रहा हूँ फिर भी माजरत के साथ, हमने ख़र्चा कर लिया, हमने ले आए, किसी को कुछ नहीं पता। जिसके पास वीपीएन है सर वो तो चला रहा है और वो वीपीएन भी किसी हद तक और बाकी लोग सारे बैठे हुए हैं। क्लाइंट मैटर, क्लाइंट वेट नहीं करते, लोगों के प्रोजेक्ट जा रहे हैं। चंद बातें आप इमेजिन करें, आप लोग सोच लें, आप जो सुन रहे हैं, एक बच्चा जो फाइवर पे सर गिग लगाता है, काम आता है, वो बाद दस बीस तीस दिन काम करता है, दो सौ डॉलर आता है, वो दो सौ डॉलर लैंड होने में टाइम लगता है, उसके बाद दो सौ डॉलर आते हैं, वो बिजली का बिल भरता है, वो राशन लाता है, वो घर चलाता है। फिर ऐसा होता है कि उसका क्लाइंट भाग जाता है, ठीक है। फिर ऐसा होता है कि वो काम टाइम पे नहीं कर पाता, फिर ऐसा होता है कि उसके business को नुकसान हो जाता है। अब आप मुझे बताएं वो क्या करेगा? अगर तो वो वॉलेटाइल है तो वो क्राइम का रास्ता भी ले सकता है, वो ख़ुद को डैमेज भी कर सकता है, वो हमेशा के लिए ये फील्ड भी छोड़ सकता है। एक टेक्निकल बंदा एक डिफरेंट फील्ड में जाके अपने आप को वेस्ट कर सकता है और वो कभी रिकवरी नहीं होगी। आपके फायरवॉल ठीक हो जाएगी, वो बच्चे का करियर रिकवर नहीं हो पाएगा। ये कोई कैलकुलेट कर रहा है कि कितनी ज़िंदगियों से हम खेल रहे हैं यार।
इसकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, इसे कहते हैं।
ऐसे opportunity cost, simple opportunity cost.
हाँ,
Opportunity cost is hundred times more than the actual cost of this firewall. चीख रहे हैं लोग लिटरली, मुझे इतने मैसेज आ रहे हैं, इतने कमेंट्स में मुझे अटैक किया जा रहा है कि बात करें। बट मैं आपको एक बात बताऊं, ये जितने लोग मुझे कह रहे हैं कि आप इस टॉपिक पे बात क्यों नहीं करते, मैं उनसे बात कर लेता हूँ। यार एक बात आप सारे समझ लें, इस मुल्क में ना हर बंदे का एक रोल होना चाहिए और थोड़ी सी ना अक्ल नाम की भी चीज़ होती है। मैं यहाँ खड़ा हूँ, पढ़ा रहे हैं हम, एक सर्कल चल रहा है, एजुकेट कर रहे हैं। मैं एक ऐसा पंगा लेता हूँ जो मुझे इस काबिल भी नहीं छोड़ता और वो काम भी नहीं होता। वो अल्लाह के बंदो, अगर मैं कोई काम ठीक से करवा पा रहा हूँ अपनी टीम से, इनको सपोर्ट करके, तो मुझे ऐसी चीज़ों में मत धकेलो जहाँ हमें पता है कि हमारा जोर नहीं चलना और ये जो कर रहे हैं, जो चार कदम चल रहे हैं, ये भी ख़त्म हो जाना। एम आई रॉन्ग? मतलब कि ये ये काम छोड़ के ना मैं सड़क पे आ जाऊँ, मैं आके स्ट्राइक करना शुरू कर दूँ। आपको लगता है कि मैं अकेला आज जाके सड़क पे खड़ा होकर स्ट्राइक करता हूँ, मेरे साथ दो करोड़ लोग जुड़ जाएंगे? कुछ नहीं होना, hopetoskill बढ़ जाना। I am angry but मैं सही कह रहा हूँ। तो प्लीज़ मुझे इस तरह से ना आप वो ना करें, पुश ना करें कि यार आप बात नहीं कर रहे, आप सड़क पे नहीं आ रहे, आप शोर नहीं डाल रहे। भाई मैं अपना काम कर रहा हूँ, मुझे अल्लाह ने कैपेसिटी दी है कि मैं इतना इस कौम के लिए कर सकता हूँ, इतना अपने घर के लिए करूँगा, इतना इस कौम के लिए करूँगा। I am doing my job.
एक सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस जो हमारा है, हम उसके अंदर आ, काम कर रहे हैं, लेकिन कुछ चीज़ें हमारे सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस में नहीं है।
हाँ,
तो मेरा ख्याल है कि हमें सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस बढ़ाना चाहिए और लोगों को वैल्यू देनी चाहिए ताकि उन्हें फ़ायदा हो।
सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस कैसे बढ़ता है? ऑब्वियसली वैल्यू देने से। हम आपको वैल्यू दे रहे हैं, आप हमारे साथ जुड़ते जा रहे हैं। अल्लाह करेगा एक वक्त आएगा यार, हम लोग लाइव आएंगे, लाखों लोग जुड़ जाएंगे, तब देखना मैं खड़ा हूँगा बाहर। मुझे कतरा एक बीज बो रहे हैं, उसको हमें बोलने दें, बोल सकते हैं, हम बोल रहे हैं। और आप लोगों को मैं एक बात बताता चलूँ, आपका जब internet slow होता है तो आपकी इनकम और आपके प्रोफेशन और आपकी डिलीवरीज हर्ट होती हैं एक बंदे की। मेरे लिए वो सौ से मल्टीप्लाई कर लें, क्योंकि जब हमारे लोग घर जाते हैं और उनको ये चैलेंजेस आते हैं तो वो हंड्रेड से मल्टीप्लाई होकर लॉस होता है। It's far way ahead of your thinking. और क्या करें, आपको ज़िंदगी में पता होना चाहिए what you can do, what you can not do. अगर आपने वो छोड़ दिया जो आप कर सकते हैं, उसके लिए जो आपके बस में नहीं है, तो ना इधर के रहोगे ना उधर के रहोगे। सो लेडीज़ एंड जेंटलमैन, भाई और बहनों, जो मेरे बस में है वो मैं कर रहा हूँ, और जो मेरे बस में नहीं है उसमें जाके मैं अपनी टांग अड़ा के जो मेरे बस में है उसको मैं नहीं रोकना चाहता। मैंने अपनी वॉइस रेस कर दी है, ये नहीं होना चाहिए। अगर आप कर रहे हो तो आपका एक टेक्निकल बंदा आए, हमें एक्सप्लेन करे, हमारा हक बनता है कि ये हो क्या रहा है, ये कब तक होगा, ये क्यों हो रहा है, इसके क्या फ़ायदे होंगे, ये हमारा हक बनता है। I am demanding that, simple. मैं ये नहीं कह रहा आप गलत कर रहे हो। घर में ट्रांजिशंस होती हैं, आप अपने घर को एलिवेट करते हो, तो जब आप अपने घर को रिनोवेट कर रहे हो तो घर थोड़ी देर के लिए गंदा होता है, लेकिन हमें एटलीस्ट पता होता है कि हम उसको रिनोवेट कर रहे हैं और हमें उसके आउटकम्स पता होती हैं। नोबडी इज़ इवन सर बॉदर ही नहीं कर रहे, बॉदर ही नहीं कर रहे। हमारी तो शायद पोस्ट भी लोगों तक नहीं जा रही। तो anyhow we are going to do what we can do, और वो ये है कि हम अपना hopetoskill का सेशन कंटिन्यू करते हैं। तो I have raise my voice के यार भाई internet खुलना चाहिए, internet को बहाल करो, मैं internet के बहाल करने वालों के हक में हूँ। अच्छा डॉक्टर साहब क्या रहे नारा लगा, मैंने लगा दिया।
नहीं नहीं, बिल्कुल सही है। वाकई ये एक इम्पॉर्टेंट है।